सुरक्षा और सम्मान महिलाओं में आत्मविश्वास जगाएगा, जब सस्ती बिजली पानी हर घर को मिल पाएगा, जब धर्म जाति से ऊपर उठकर हर जन भारत को आगे बढ़ाएगा, तभी अमर तिरंगा आसमान में शान से लहराएगा। ये इसका विजन है, इसके पीछे का। ये जो प्रस्तावना मैंने रखी है आपके सामने, ये एक तरह से भारत के संविधान की जो प्रस्तावना है, जिसमें न्याय, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व को मूलभूत आधार बना के लिखा गया है, उसी को इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन के लिए बनाई गई है। ये मैनिफेस्टो एक सपना है, जैसा मैंने कहा। इस मैनिफेस्टो को दिल्ली, इस मैनिफेस्टो में लिखे सपनों की दिल्ली बनाने को हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं, दो रोड मैप, इसके रोड मैप को दो हिस्सों में बांट सकते हैं। पहला, माननीय मुख्यमंत्री जी की ओर से जारी किया गया एक गारंटी कार्ड, जिसमें केजरीवाल की दस गारंटी, आज दिल्ली उन सब के बारे में बात कर रही है, वो भी इस मैनिफेस्टो का हिस्सा है। और दूसरा, कुछ विस्तृत कामों की सूची है जो आम आदमी पार्टी की सरकार अगले पांच साल में करेगी। हर व्यक्ति के लिए पीने के शुद्ध पानी की गारंटी, ताकि नल से वो चौबीस घंटे शुद्ध पानी उसको मिल सके, उसकी गारंटी दिल्ली सरकार लेगी। चौबीस घंटे घरों में बिजली आ सके और दो सौ यूनिट तक के बिजली के बिल लोगों के जीरो रहें, और साथ-साथ पूरी दिल्ली में अलग-अलग कॉलोनियों में जो तारों का जंजाल बिछा हुआ है, दिल्ली को तारों के जंजाल से मुक्त कराने की गारंटी अगली सरकार लेगी। पॉल्यूशन एक बहुत बड़ी समस्या है, वर्तमान स्तर से वन थर्ड लाने की गारंटी दिल्ली सरकार लेगी। पॉल्यूशन में पच्चीस परसेंट पहले ही कम किया जा चुका है। साफ सुथरी दिल्ली और साफ सुथरी यमुना की गारंटी दिल्ली सरकार लेगी। महिला सुरक्षा के लिए सीसीटीवी के पूरे नेटवर्क को और मजबूत करना, स्ट्रीट लाइट गली-गली में लगवाना ताकि कोई कोना अंधेरा ना रहे, और मोहल्ला मार्शल लगाना, इसकी गारंटी दिल्ली सरकार लेगी। कच्ची कॉलोनियों में सुविधाओं की गारंटी, पक्की कॉलोनियों जैसी सुविधाओं की गारंटी सरकार लेगी, और जहां झुग्गी वहां मकान, इसकी गारंटी दिल्ली सरकार लेगी। ये गारंटी जिन्हें आज पूरी दिल्ली में बच्चा बच्चा बात कर रहा है, ये केजरीवाल की दस गारंटी है, ये केजरीवाल जी की दस गारंटी है। ये गारंटी अपने आप में एक बड़ी पहल है जो कोई राजनीतिक पार्टी पहली बार कह रही है कि हम गारंटी ले रहे हैं, अगले पांच साल में ये करेंगे, जुमले नहीं करेंगे।
इसके अलावा आज इस मैनिफेस्टो में, जैसा मैंने कहा, इसके रोड मैप के दो हिस्से हैं। ये जो 10 गारंटियां हैं ये आम आदमी के जीवन को गरिमापूर्ण जीने में और उसके परिवार को खुशहाल बनाने के लिए मूलभूत आधार के रूप में है। लेकिन शहर को, पूरी गवर्नेंस को एक सपनों की दिल्ली बनाने के लिए एक मैनिफेस्टो अगले 5 साल का जो जारी किया है, उसका दूसरा हिस्सा, उसमें 28 ऐसी और पहल हैं जिन पे दिल्ली सरकार अगले 5 साल काम करेगी। इन 28 पहल को मैं बहुत संक्षेप में आपके सामने रख देता हूं और उसके बाद माननीय मुख्यमंत्री जी से अनुरोध करूंगा कि वो भी उस पर अपनी बात रखें। पहला, दिल्ली जन लोकपाल बिल, ये 2015 में दिल्ली विधानसभा से पारित किया गया था और 4 साल से केंद्र सरकार के पास लंबित है। आम आदमी पार्टी केंद्र सरकार द्वारा दिल्ली जन लोकपाल बिल पास कराने के लिए अपना संघर्ष जारी रखेगी। दूसरा, दिल्ली स्वराज बिल, दिल्ली सरकार ने 2016 में, जून 2016 में शहर भर में 70 विधानसभा में करीब 2900 मोहल्ला सभाओं के गठन को मंजूरी दी थी। ये भी, ये दिल्ली स्वराज विधेयक लाने के लिए हम केंद्र के साथ मिलकर एक मजबूत प्रयास करेंगे और मोहल्ला सभाओं की भूमिका और जिम्मेदारियों को औपचारिक रूप देंगे ताकि जो गवर्नेंस है वो लोगों के छोटे-छोटे काम है वो डिसेंट्रलाइज तरीके से हो सकें। इसके साथ-साथ दिल्ली के बाजारों और इंडस्ट्रियल एरियाज में विकास के लिए जितने भी पैसे की जरूरत होगी पर्याप्त धन इसके लिए उपलब्ध कराएंगे और उनका डेवलपमेंट करेंगे। सर्किल रेट का रैशनलाइजेशन, जो एक्चुअल रियल कॉस्ट्स हैं मार्केट में, उसको कंसीडर करके उसको रैशनलाइज किया जाएगा ताकि संपत्ति मालिकों के जो इंटरेस्ट हैं वो सिक्योर रहें। पुराने वैट मामले हैं व्यापारियों के, अभी तो जीएसटी रिजीम में आ गए हैं, लेकिन वैट के बहुत सारे मामले चल रहे हैं और उनमें उनकी हियरिंग होती रहती है, उनकी हियरिंग होती रहती है, उनकी पैसे कई बार उनकी वजह से उनका पैसा फंसा हुआ है, कई बार सरकार का, अ, रेवेन्यू फंसा होता है। तो पुराने वैट मामलों के लिए एक एमनेस्टी स्कीम सरकार लेके आएगी और 2017 या उससे पहले से लंबित मामलों को छूट देकर उनका निस्तारण करेंगे। दिल्ली में इसको आधुनिक बनाने के लिए और इसके ट्रेड कल्चर को और मॉडर्नाइज बनाने के लिए, इसको प्रोग्रेसिव बनाने के लिए पायलट प्रोजेक्ट के तहत 24 घंटे के बाजार खोले जाएंगे, जहां दुकानें, रेस्तरां आदि 24 घंटे खुले रह सकते हैं, जिससे दिल्ली को 24 घंटे की मेहमान नवाजी वाला शहर बनाया जा सके और इससे पर्यटन में और अर्थव्यवस्था में भी योगदान मिले।
पिछले पाँच साल में हमारी सरकार ने दिल्ली के लोगों को कई क्षेत्रों में राहत दी है। बुनियादी मुद्दों पे पिछले पाँच साल में बुनियादी मुद्दों को ठीक करने में पाँच साल बीते। स्कूल, अस्पताल, बिजली, पानी। अब हमारा विजन है कि अगले पाँच साल में दिल्ली को अगले लेवल पे लेके जाना है, नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना है। इक्कीसवीं सदी का शहर बनाना है, एक आधुनिक शहर बनाना है, एक विकसित देश की राजधानी बनाना है, जिसके ऊपर दिल्ली के लोगों को गर्व हो और देश के लोगों को गर्व हो। और ऐसी दिल्ली के लिए ये मैनिफेस्टो तैयार किया गया है, जिसमें ये केवल हम नहीं कर पाएंगे, इसमें दिल्ली के दो करोड़ लोगों की भागीदारी की ज़रूरत है, इसमें केंद्र सरकार की भागीदारी की ज़रूरत है, इसमें दिल्ली सरकार काम करेगी, इसमें सभी एजेंसीज को मिलके अपनी ऐसी दिल्ली बनाना है जो कि पूरे देश के लिए गर्व की बात बन सके। जो मैनिफेस्टो बनाया गया इसमें सभी समाज के लोगों के लिए बात की गई है, इसमें महिलाओं के लिए बात की गई है, महिलाओं के वेलफेयर की बात है, इसमें युवाओं की बात है, इसमें व्यापारियों की बात है, इसमें ठेके पे काम करने वाले कर्मचारियों की बात है, इसमें आ, सिख जो उन्नीस सौ चौरासी के दंगा पीड़ित हैं उनकी बात है, इसके अंदर बुजुर्गों की बात है। हर तबके का ख्याल रख के और हर तबके की जो जो ज़रूरतें हैं, सफाई कर्मचारियों की खास तौर से मैं सफाई कर्मचारियों को बधाई देना चाहता हूं कि उनकी जो लॉन्ग स्टैंडिंग डिमांड्स थी, एक डिमांड की उनको आ, आज दिल्ली के अंदर आबादी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और दिल्ली में जो सफाई कर्मचारियों का नंबर ऑफ पोस्ट्स कैलकुलेट की जाती हैं वो ये इस बेसिस पे कैलकुलेट की जाती हैं कि पॉपुलेशन, इतने पॉपुलेशन पे कितने सफाई कर्मचारी, तो ये 40 साल पहले का जो सेंसस था उसके बेसिस पे कैलकुलेट की जाती हैं। हम 2011 के सेंसस के हिसाब से इसको कैलकुलेट करेंगे तो उसी हिसाब से नम सफाई कर्मचारियों की पोस्ट्स में काफ़ी बड़े स्तर पे इजाफा होगा। और दूसरा, सफाई कर्मचारियों की डिमांड थी कि जब उनकी किसी भी व्यक्ति की, चाहे सीवर में हो चाहे सफाई करते वक्त हो, जब भी किसी की मौत हो जाती है उनको एक करोड़ रुपए की का मुआवजा दिया जाएगा। आ, उनको पक्का करने की भी बात इस मैनिफेस्टो में की गई है। तो अब BJP का भी मैनिफेस्टो आ गया और हमारा भी मैनिफेस्टो आ गया, और जनतंत्र में ज़रूरी है बहस, ये ज़रूरी है कि इसके ऊपर बहस हो कि वो क्या वायदे कर रहे हैं और हम क्या वायदे कर रहे हैं। ये ज़रूरी है कि जनता के सामने जनता को मौका मिले प्रश्न करने का और दोनों पार्टियां अपनी बात बताएं कि उन्होंने जो वादे किए क्या वो संभव हैं, क्या जनता उन वादों को सही मानती है, या हमने जो वादे किए या हमने जो काम किए। तो मैं आज BJP से कहना चाहता हूं कि दिल्ली के लोग ये चाहते हैं कि BJP अपना सीएम कैंडिडेट डिक्लेयर करे और उस सीएम कैंडिडेट के साथ मैं बहस करने के लिए तैयार हूं। बहस किसी भी जगह पे हो सकती है, जो वो चाहें उस जगह पे हो सकती है। दो एंकर बहस का वो कर सकते हैं, एक उनकी पसंद का एंकर हो, एक हमारी पसंद का एंकर हो। सारी जनता के सामने होना चाहिए, जनता को सवाल जवाब करने का मौका मिलना चाहिए, सारे टीवी चैनल्स के सामने होना चाहिए। जनता ये जानना चाहती है कि उनका सीएम फेस कौन है। अगर जनता को ये नहीं पता कि उनका सीएम फेस कौन है तो फिर जनता कह रही है कि हम आपको वोट क्यों दें। AMIT SHAH जी ये कह रहे हैं भाई तुम हमको वोट दे दो, फिर सीएम मैं तय करूंगा। जनतंत्र में सीएम जनता तय करती है, जनतंत्र में सीएम AMIT SHAH जी तय नहीं कर सकते। जनता को यह अधिकार होना चाहिए तय करने का कि वो सीएम डिसाइड करे कि ये सीएम पसंद है कि ये सीएम पसंद है। AMIT SHAH जी कह रहे हैं कि दिल्ली की जनता मेरे को ब्लैंक चेक दे दे, उसके ऊपर मैं नाम भरूंगा कि दिल्ली का सीएम कौन होगा। ये अधिकार जनतंत्र के अंदर और संविधान के अंदर AMIT SHAH जी को नहीं मिल सकता, दिल्ली की जनता तय करेगी। मैं जगह जगह जाके कहता हूं कि आपका एक एक दिया हुआ वोट सीधा केजरीवाल के पास आएगा। दिल्ली की जनता ये जानना चाहती है कि BJP को दिया हुआ वोट किसके पास जाएगा। अगर वो चेहरा नहीं है तो इसका मतलब BJP को दिया हुआ एक एक वोट गड्ढे में जाएगा, BJP को दिया हुआ एक एक वोट बेकार हो जाएगा। तो दिल्ली की जनता ये जानना चाहती है कि आप अपना, जनता ये कह रही है कि हमने मान लो आपको वोट दे दिया, BJP को वोट दे दिया, कल आपने किसी अनपढ़ गंवार को बना दिया सीएम, तो जनता के साथ तो धोखा हो जाएगा। वो अगर दिल्ली चला ही नहीं पाया तो। तो कल एक बजे तक का हम टाइम देते हैं, एक बजे तक अगर वो लोग अपना सीएम कैंडिडेट डिक्लेयर करते हैं तो मैं उसके साथ बहस करने के लिए तैयार हूं, मोडालिटीज वर्कआउट कर लेंगे। और अगर वो नहीं करते तो कल एक बजे आप सब लोगों के साथ यहीं मुलाकात होगी, एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, उसमें हम आपसे चर्चा करेंगे।
इस तरह की खबरें देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल ऑन कीजिए। धन्यवाद।